आज SSC यानी कर्मचारी चयन आयोग ने जूनियर इंजीनियर दो हज़ार अठारह सेकंड पेपर, मल्टीटास्किंग स्टाफ दो हज़ार उन्नीस और सीजीएल टीयर थ्री दो हज़ार अठारह के परिणाम जारी करने की टेंटेटिव डेट घोषित कर दी है। मतलब इन संभावित तारीखों पर परीक्षाओं के परिणाम घोषित कर दिए जाएंगे। ये सब अचानक नहीं हुआ। दरअसल कल शाम से ही SSC और रेलवेज एग्जाम से जुड़े प्रतियोगियों और तैयारी कराने वाले शिक्षकों ने आंदोलन चलाने की घोषणा कर रखी थी। परिणाम ये हुआ कि आज सुबह से ही ट्विटर और बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर hashtag speak up for S S C railways student और hashtag S S C declare C G L result की बाढ़ आ गई। छात्रों ने अपने अपने नाम के आगे बेरोजगार जोड़ लिया। कई छात्रों ने छोटे छोटे वीडियो बनाकर अपनी परेशानियों को देश के सामने रखा। दरअसल प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे विद्यार्थियों की खास नाराजगी सर्विस सिलेक्शन कमीशन यानी SSC की कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल यानी सीजीएल दो हज़ार अठारह की टीयर थ्री परीक्षा के परिणामों को न घोषित करने को लेकर है। इसके अलावा विद्यार्थी साल दो हज़ार उन्नीस में आई रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड यानी आरआरबी की NTPC पदों की परीक्षा न आयोजित कराने को लेकर भी अपना गुस्सा जता रहे हैं। Hashtag speak up for S S C railways student hashtag से सिर्फ विद्यार्थियों ने ही नहीं बल्कि कई राजनेताओं ने भी ट्वीट किए हैं। मुद्दों से खाली बैठी कांग्रेस के नेता राहुल गांधी ने ट्वीट किया, मोदी सरकार भारत के भविष्य को खतरे में डाल रही है। उसका अहंकार जेईई और नीट परीक्षा के छात्रों की वास्तविक चिंताओं और SSC एवं दूसरे रेलवे की परीक्षा देने वाले छात्रों की मांगों को नजरअंदाज कर रहा है। खाली नारे नहीं बल्कि नौकरी चाहिए। वहीं प्रियंका गांधी ने ट्वीट करके सवाल किया कि सरकार कब तक युवाओं के धैर्य की परीक्षा लेगी, युवाओं को भाषण नहीं नौकरी चाहिए। वहीं छात्रों ने इसे आंदोलन को हाईजैक करने की कोशिश करार दिया। प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे छात्रों का ये भी कहना है कि इतने बड़े लोकतंत्र में अगर चुनावी प्रक्रिया समय पर पूरी हो सकती है तो सरकारी परीक्षाएं समय पर क्यों पूरी नहीं हो सकती? क्या ये सिर्फ सरकार की प्राथमिकताओं का मामला है? कुछ लोग इस आंदोलन के सहारे मोदी सरकार के खिलाफ उनके एजेंडे को चलाने से भी नहीं चूके। बावजूद इसके पूरे आंदोलन को बड़े ही शांतिपूर्ण और सकारात्मक तरीके से चलाया गया। परिणाम ये हुआ कि SSC ने शाम होते होते कुछ परीक्षाओं के रुके हुए परिणामों की संभावित तारीखें नोटिफिकेशन जारी करके सार्वजनिक कर दी हैं, जिसे कुछ कोचिंग सेंटर और टीचर जीत के तौर पर ले रहे हैं। वहीं देश भर में रेलवेज, NTPC, राज्यों के SSC और पीसीएस और शिक्षकों की भर्ती में होने वाली सालों की देरी के चलते परेशानियों से जूझते लाखों करोड़ों युवा इसे सिर्फ एक फेंका गया टुकड़ा बता रहे हैं। सरकार की नीतियों में कोई बदलाव आ गया है ऐसा नहीं है, ये सिर्फ आंदोलन को कमजोर करने वाला एक प्रयास भर है।
ऐसे में अन्ना आंदोलन के समय दिल्ली की दीवारों पर लिखे उस नारे की याद आती है जिसमें लिखा था, ये तो बस अंगड़ाई है, आगे और लड़ाई है।